सम्माननीय शिक्षक साथियों, जय हिंद। जैसा कि आपको ज्ञात है, NAS यानी राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे 2021 जो कि 12 नवंबर 2021 को आयोजित होने वाला है। इस राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे के लिए प्रदेश के सभी स्कूलों में कक्षा तीन, पाँच, आठ और दस के विद्यार्थियों की तैयारियां चल रही हैं। इसी तैयारी के तारतम्य में हमारे सिवनी ज़िले में भी सामाजिक विज्ञान विषय का शिक्षक उन्मुखीकरण कार्यशाला दिनांक 5 अक्टूबर 2021 को संपन्न हुई। इस कार्यशाला में विभिन्न विषय विशेषज्ञ शिक्षकों के साथ मास्टर ट्रेनर के रूप में मुझे भी सहभागिता करने का अवसर प्राप्त हुआ। तो साथियों, इस कार्यशाला में जो प्रस्तुतिकरण सामाजिक विज्ञान विषय में राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे के संबंध में मेरे द्वारा किया गया, जिन विषयों पर इसमें चर्चा हुई उनको मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। साथियों, जो अभ्यास प्रश्न हमें दिए गए थे विद्यार्थियों को हल कराने के लिए, उसमें कुछ प्रश्नों को हमने चुना तथा इन प्रश्नों पर विस्तृत चर्चा करके विद्यार्थियों को किस तरह से हम राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे के लिए तैयार कर सकते हैं, इसके बारे में चर्चा हुई। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, प्रथम अभ्यास टेस्ट का यह प्रश्न क्रमांक 35 है, जिसमें कहा गया है कि एक राज्य की ग्रामीण जनसंख्या की शैक्षणिक उपलब्धि से संबंधित नीचे दी गई कल्पित आंकड़ों की तालिका का अवलोकन कीजिए, एक विकल्प चुनिए एवं रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। देखिए, एक तालिका यहाँ दी गई है जिसमें कि एक राज्य की ग्रामीण जनसंख्या की शैक्षिक उपलब्धि को यहाँ दिखाया गया है। श्रेणी ग्रामीण जनसंख्या की साक्षरता दर पुरुष तथा महिलाओं की अलग-अलग दी हुई है। पुरुषों की है चौवन प्रतिशत, महिलाओं की है इक्कीस प्रतिशत। दस से चौदह वर्ष आयु वर्ग में बच्चों की साक्षरता दर पुरुषों की उनहत्तर प्रतिशत और महिलाओं की इकतालीस प्रतिशत। दस से चौदह वर्षीय स्कूल जाने वाले ग्रामीण बच्चों का प्रतिशत, तो ग्रामीण बच्चों का जो प्रतिशत है पुरुषों का चौंसठ प्रतिशत है और महिलाओं का चौंतीस प्रतिशत है। अब इस तालिका के आधार पर जो प्रश्न दिया गया है वह है स्कूल ना जाने वाली ग्रामीण बच्चियों का प्रतिशत। अब तालिका में आप देखिए कि स्कूल ना जाने वाली बच्चियों का प्रतिशत नहीं दिया हुआ है। दस से चौदह वर्षीय स्कूल जाने वाले ग्रामीण बच्चों का प्रतिशत दिया हुआ है। और चूंकि यहाँ बच्चियों की बात कही गई है तो बच्चियाँ अर्थात महिलाओं के अंतर्गत ही आएंगी। अब यहाँ पर आप देखें कि महिलाओं का जो प्रतिशत है, स्कूल जाने वाली बच्चियों का यानी महिलाओं का जो प्रतिशत है वह है चौंतीस। तो चौंतीस प्रतिशत महिलाएं स्कूल जाती हैं, तो जो स्कूल नहीं जाती हैं उन बच्चियों का प्रतिशत क्या होगा, इसे हम सौ में से चौंतीस को घटाकर छियासठ प्रतिशत प्राप्त करते हैं। तो साथियों, हमें बच्चों को यह भी बताना पड़ेगा कि प्रतिशत की जो अवधारणा है, बच्चों को प्रतिशत की अवधारणा अच्छी तरह समझ में आनी चाहिए। साथ ही उनमें जेंडर या लिंग की समझ भी होनी चाहिए। इस तालिका से और भी प्रश्न बनाए जा सकते हैं, जैसे 10 से 14 वर्षीय आयु वर्ग में बच्चों की साक्षरता दर यहाँ दी हुई है। तो इससे हम प्रश्न बना सकते हैं कि 10 से 14 आयु वर्ग में महिलाओं की निरक्षरता का प्रतिशत क्या है। तो निरक्षरता का प्रतिशत देखने के लिए चूंकि यहाँ साक्षरता की दर दी है महिलाओं की इकतालीस प्रतिशत, तो निरक्षरता की दर कितनी होगी, 100 में से हम इकतालीस को घटा देंगे तो यह होगा उनसठ प्रतिशत। तो इस प्रकार एक तालिका से हम अनेक प्रश्न बना करके विद्यार्थियों को अनेक प्रश्नों की तैयारी करा सकते हैं। कोई आवश्यक तो नहीं है कि जो राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वे होगा उसमें यही प्रश्न आएंगे, इससे मिलते जुलते अनेक प्रकार के प्रश्न हो सकते हैं। आइए अब चलते हैं दूसरे प्रश्न पर। प्रश्न क्रमांक 38 से उनचालीस के लिए यहाँ पर एक वृत्त चित्र बना हुआ है। नीचे दिए गए रेखा चित्र का अवलोकन कीजिए और प्रश्न 38 तथा उनचालीस का उत्तर दीजिए। साहूकार 30 प्रतिशत, व्यापारिक बैंक 25 प्रतिशत, सहकारी समितियां 27 प्रतिशत, व्यापारी 3 प्रतिशत, संबंधी एवं मित्रगण 7 प्रतिशत और अन्य 7 प्रतिशत। ये ग्रामीण क्षेत्र में साख सुविधा उपलब्ध कराने वाले स्रोतों का प्रतिशत है। अब इस चित्र पर आधारित हम प्रश्न देखें। प्रश्न है, ग्रामीण भारत में साख के किस स्रोत का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है? अब प्रश्न की भाषा हमें बच्चों को समझानी है कि व्यापक रूप से यानी सर्वाधिक, जिसका सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है। तो नंबर एक, सहकारी समितियां तथा व्यापारिक बैंक। तो सहकारी समितियों का प्रतिशत 27 है, व्यापारिक बैंक का 25 है। और दूसरा है साहूकार, साहूकार का प्रतिशत है 30। तो हम शेष जो जमींदार और मित्रगण तथा संबंधी हैं इनका प्रतिशत कम है। तो ग्रामीण क्षेत्र में साख के किस स्रोत का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है, इसमें हम लिखेंगे साहूकार, जिसका कि प्रतिशत सबसे अधिक दिया हुआ है। अगला प्रश्न है, रेखा चित्र के अनुसार अपनी साख आवश्यकताओं के लिए साहूकारों पर निर्भर लोगों का क्या प्रतिशत है, यानी कितने प्रतिशत ग्रामीण जनसंख्या साहूकारों पर निर्भर होती है। तो इसका प्रतिशत है जो विकल्प तीन है, तीस प्रतिशत। इस वृत्तचित्र से अनेक प्रकार के प्रश्न बनाए जा सकते हैं। जैसे एक प्रश्न ये हो सकता है कि ग्रामीण क्षेत्र में औपचारिक साख सुविधा का प्रतिशत कितना है। तो औपचारिक साख सुविधा में व्यापारिक बैंक तथा सहकारी समितियां भी आएंगी, तो दोनों को योग करके हम 25 प्रतिशत और 27 प्रतिशत अर्थात बावन प्रतिशत औपचारिक साख सुविधा का प्रतिशत आएगा। तो इस प्रकार से एक प्रश्न से हम अनेक प्रश्न विद्यार्थियों को समझा सकते हैं और इसके लिए आवश्यक यह है कि हमें प्रतिशत की अवधारणा पहले बच्चों को समझानी होगी। सेकंड प्रैक्टिस टेस्ट का एक प्रश्न हमने लिया है, प्रश्न क्रमांक 25। नीचे दी गई तालिका के आधार पर बताइए कि किस देश में जीवन प्रत्याशा सबसे अधिक है। जनसंख्या का आयु वितरण यहाँ दिया हुआ है। <clears throat> देश चीन, जापान, भारत और रूस। चीन में 15 वर्ष से कम जनसंख्या 22.5% है। 15 से 64 वर्ष की जनसंख्या का प्रतिशत है 76.4 और 65 वर्ष से अधिक आयु की जनसंख्या का प्रतिशत है 8.9%। इसी तरह जापान में 15 वर्ष से कम 14.5%, 15 से चौंसठ चौंसठ दशमलव दो प्रतिशत, पैंसठ वर्ष से अधिक इक्कीस दशमलव नौ प्रतिशत। भारत में 15 वर्ष से कम जनसंख्या का प्रतिशत है 33.6, 15 से 64 वर्ष की जनसंख्या का प्रतिशत है 75 तथा 65 वर्ष से अधिक जनसंख्या का जो प्रतिशत है वह है 6.1। रूस में 15 वर्ष से कम आयु की जनसंख्या का प्रतिशत है 14.9, 15 से 64 वर्ष की आयु की जनसंख्या का प्रतिशत है 69.8 और 65 वर्ष से अधिक आयु की जनसंख्या का प्रतिशत है 12.7। प्रश्न है कि किस देश में जीवन प्रत्याशा सबसे अधिक है? तो जीवन प्रत्याशा यहाँ हम बच्चों को समझा चुके होंगे तभी वे इस प्रश्न को हल कर पाएंगे। तो जीवन प्रत्याशा क्या है? किसी देश में लोगों की जीवन जीने की जो औसत आयु है उसे हम जीवन प्रत्याशा कहते हैं। तो यहाँ पर आप देखें कि पैंसठ वर्ष से अधिक आयु, पैंसठ वर्ष से अधिक आयु की जनसंख्या का जो प्रतिशत है जापान में सबसे अधिक है इक्कीस दशमलव नौ प्रतिशत। तो हम कह सकते हैं कि जापान में जो जीवन प्रत्याशा है वह सबसे अधिक है। तो इस प्रश्न का उत्तर होगा जापान। इसी तरह सबसे कम जीवन प्रत्याशा वाला देश भारत है, जहां पर कि पैंसठ वर्ष से अधिक आयु की जनसंख्या का प्रतिशत है छः दशमलव एक। तो इस प्रकार जी, जीवन प्रत्याशा और प्रतिशत दोनों की ही समझ विद्यार्थियों में विकसित होगी। सेकंड प्रैक्टिस टेस्ट का एक प्रश्न है बत्तीस। इसमें नीचे दिखाई गई तस्वीर कच्छ के रण से है। इसमें दिखाई गई ऊंट गाड़ी का उपयोग निम्नलिखित स्थानीय वस्तुओं में से एक के व्यापार के लिए किया जा रहा है, इसे पहचानिए। नमक, कोयला, तांबा, गेहूं। तो जो चित्र हम देख रहे हैं यह चित्र है कच्छ के रण का। कच्छ का रण अर्थात गुजरात का एक क्षेत्र है जो समुद्र से लगा हुआ है। अब समुद्र से लगा हुआ है तो यहाँ पर गेहूं का उत्पादन तो हो नहीं सकता, और चित्र में हम चूंकि देख रहे हैं तो यहाँ ये तांबा भी नहीं होगा, कोयला भी नहीं होगा। तो कच्छ के रण में उत्पादित स्थानीय वस्तु कौन सी है? नमक। तो विद्यार्थियों में भारत का जो मानचित्र है, मानचित्र में कच्छ का रण कहाँ स्थित है, किस प्रदेश में स्थित है, क्या यह समुद्र के तट पर है, यह अवधारणा विकसित होनी चाहिए, उसे पता होना चाहिए। साथ ही यहाँ पर ऊंट गाड़ी का प्रयोग दिखाया गया है। इसका मतलब ये हुआ कि यह जो क्षेत्र है, कच्छ का रण जो क्षेत्र है, यह रेगिस्तानी क्षेत्र से लगा हुआ है, यानी यहाँ पर जो समुद्र है रेगिस्तानी क्षेत्र से लगा हुआ है। तो इस प्रकार विद्यार्थियों में भारत के मानचित्र के बारे में, साथ ही कच्छ का रण रेगिस्तानी क्षेत्र है, साथ ही समुद्र के किनारे है, तो यह समझ विकसित होगी। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए पत्रक में एक बाघ दर्शाया गया है जो कि भारत का प्रतिरूप है। यह बाघ जर्मन और जापानी ध्वजों को दबा रहा है। आप देख रहे हैं कि बाघ के पैरों तले जर्मन और जापानी ध्वज हैं और भारत के मित्र पक्ष में, यानी बाघ के जो पीछे की तरफ ध्वज दिख रहे हैं, यह यूनाइटेड किंगडम यानी इंग्लैंड, चीन, यूएसए, और रूस के ध्वज बाघ के पीछे देखे जा सकते हैं। इसके पीछे का संदेश कहता है कि भारत कार्रवाई करेगा और ब्रिटेन, अमेरिका, रूस और चीन के साथ कंधे से कंधा मिलाकर जर्मनी और जापान के निरंकुश शासन को कुचल देगा। यह संदेश है। तो यह पत्रक रिक्त स्थान के बारे में बात कर रहा है, मतलब ये किस घटना या किस समय की यह बात है, इसका उत्तर हमें देना है। ए, ब्रिटिश शासन की समाप्ति, बी, दूसरे विश्व युद्ध, सी, पुर्तगाली शासन की समाप्ति तथा भारत और चीन के बीच सीमा युद्ध। तो यहाँ पर आप देखिए कि प्रथम विकल्प तो हो नहीं सकता ब्रिटिश शासन की समाप्ति, क्योंकि बाघ के पीछे ब्रिटेन का भी ध्वज है। इसका मतलब यह है कि बाघ के साथ में यानी टाइगर के साथ में ब्रिटेन है। इसी तरह पुर्तगाली शासन की समाप्ति और भारत और चीन के बीच सीमा युद्ध, यह भी संभव नहीं है क्योंकि यहाँ भारत और चीन जो है साथ खड़े दिखाई दे रहे हैं। तो दूसरा विश्व युद्ध, यानी इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वह है दूसरा विश्व युद्ध, क्योंकि दूसरे विश्व युद्ध में ही भारत इंग्लैंड की ओर से लड़ा था, साथ ही अमेरिका इस युद्ध में इंग्लैंड के पक्ष में था और जापान तथा जर्मनी के खिलाफ यह युद्ध हुआ था। तो दूसरे विश्व युद्ध में कौन-कौन से देश सम्मिलित थे, यह समझ विद्यार्थियों में इससे विकसित होगी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। नीचे दिखाए गए विज्ञापन पत्र को ध्यान से देखें और सूचना को पहचानें। जागृत होइए, हम यहाँ हैं, यह एक चित्र है। यहाँ पर तेल का भंडार दिखाया गया है, साथ ही तीन समय अवधि दिखाई गई है, सन 1900, 2000 और 2100। सौर ऊर्जा के साथ। अब विकल्प है कि सूर्य तेल संसाधनों का मुख्य स्रोत है। नंबर दो, बी 2100 तक तेल संसाधन समाप्त हो सकते हैं। सी, तेल संसाधनों की कमी के लिए सूर्य जिम्मेदार है। डी, विश्व में तेल की खपत बहुत कम हो रही है। तो यहाँ पर आप देखें कि नीचे के दोनों विकल्प तो बिल्कुल ही गलत हैं कि तेल संसाधनों की कमी के लिए सूर्य जिम्मेदार है और विश्व में तेल की खपत बहुत कम हो रही है। तो प्रथम और द्वितीय यानी ए और बी दोनों विकल्प आप देखिए, सूर्य तेल संसाधनों का मुख्य स्रोत है। यद्यपि अप्रत्यक्ष रूप से यह भी सही है, लेकिन जो सीधे इस विज्ञापन को देख करके हमें प्रतीत हो रहा है वह क्या है, बी 2100 तक तेल संसाधन समाप्त हो सकते हैं। यानी आप यहाँ देख रहे हैं कि वर्ष 2021 में तेल संसाधन दिखाई नहीं दे रहे हैं, अर्थात 2021 में तेल संसाधन समाप्त हो सकते हैं। साथ ही सौर ऊर्जा ही ऊर्जा का एकमात्र स्रोत रहेगा। तो विकल्प बी यहाँ पर सही है।
इसी तरह का एक और प्रश्न है जो भूगोल से संबंधित है। प्रश्न क्रमांक उनचास, यह भी सेकंड प्रैक्टिस टेस्ट का प्रश्न है। यहाँ सिंधु नदी का एक चित्र दिखाया गया है। यह चित्र रिक्त स्थान में लिया गया था। ए लद्दाख क्षेत्र, बी पूर्वी घाट, सी अंडमान द्वीप और डी दक्कन के पठार। तो साथियों, यहाँ पर आप देखें कि यह चित्र विद्यार्थियों में भारत के मानचित्र तथा कौन सा क्षेत्र किस दिशा में है यह इंगित करता है। तो विद्यार्थियों में यह समझ विकसित होगी कि भारत के किस दिशा में लद्दाख है, पूर्वी घाट किसे कहते हैं, अंडमान द्वीप कहाँ है, दक्कन का पठार कहाँ स्थित है, यह समझ विकसित होगी तभी इस प्रश्न को हल कर पाएगा। तो हमें विद्यार्थियों को भारत के विभिन्न क्षेत्रों, जिसमें कि विभिन्न द्वीप समूहों, पठारों तथा विभिन्न भौगोलिक क्षेत्रों की जानकारी उनको पहले देनी होगी। साथ ही यहाँ कहा गया है कि सिंधु नदी, अब सिंधु नदी कहाँ बहती है यह विद्यार्थियों को ज्ञात होना चाहिए। तो अगर उन्हें अपने भारत के मानचित्र का स्मरण है कि सिंधु नदी भारत के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में बहती है, तो यहाँ पर वह उत्तर दे पाएगा कि यह चित्र जो है लद्दाख क्षेत्र में लिया गया है, क्योंकि सिंधु नदी जो है लद्दाख क्षेत्र से बहती है। पूर्वी घाट संभव नहीं है, अंडमान द्वीप भी संभव नहीं है और दक्कन के पठार भी संभव नहीं है। इस प्रकार अपने विद्यालय में हम विद्यार्थियों को जब एक घंटे की विशेष कक्षा जो कि NAS पर आधारित होगी, उनमें इसी प्रकार विद्यार्थियों को विभिन्न प्रकार की समझ विकसित करते हुए अध्यापन कराएंगे, तो निश्चित ही NAS 2021 में हमारे ज़िले, हमारे प्रदेश की स्थिति बहुत अच्छी होगी तथा विद्यार्थियों में भूगोल, राजनीति, अर्थशास्त्र के विभिन्न अवधारणाओं की समझ विकसित होगी। तो साथियों, आशा है आज के इस कार्यशाला की यह जानकारी हम सभी के लिए उपयोगी होगी। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी के साथ। नमस्कार, जय हिंद।